Welcome back guys, आज हम क्लास 11 बायोलॉजी के चैप्टर 3 का पार्ट 3 पढ़ेंगे। तो इससे पहले हमने पार्ट 2 पढ़ा था जिसमें हमने एल्गी पढ़ा था, ठीक है। अब हमें पढ़ना है ब्रायोफाइट्स को। तो शुरू करते हैं ब्रायोफाइट्स को। देखो ब्रायोफाइट्स की एक खास बात क्या होती है, इन्हें बोलते हैं amphibians of the plant kingdom. क्यों बोला जाता है इन्हें amphibians of the plant kingdom? क्योंकि ये रहते तो जमीन पे हैं, बट इनको रिप्रोडक्शन करने के लिए पानी की जरूरत पड़ती है, इसलिए इसको बोलते हैं amphibians of the plant kingdom, ठीक है। एम्फीबियंस का मतलब होता है जो पानी में भी रहते हैं और जमीन में भी रहते हैं, ठीक है। चलो, bryophytes include the various mosses. Bryophytes के अंदर क्या आते हैं, मॉसेस आते हैं, लीवर वर्ट्स आते हैं, that are found commonly growing in moist shaded area in hills, ठीक है। हिल्स में जो मॉइस्ट, गीले, शेडेड एरिया रहते हैं, ठीक है, शेड मतलब छाया वाले जो एरिया रहते हैं वहां पे ये आपको मिलते हैं। अब पहले हम यहाँ पे क्या देख लेते हैं, इनके थोड़ा सा स्ट्रक्चर देख लेते हैं, और ये इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे क्या है, ब्रायोफाइट्स के स्ट्रक्चर दे रखे हैं। तो सबसे पहले जो है वो क्या है, हमारा लीवर वर्ट, ठीक है ना, लीवर वर्ट। देखो हमने क्या पढ़ा, ब्रायोफाइट्स के अंदर आते हैं मॉसेज एंड लीवर वर्ट। तो पहले हम बात कर रहे हैं किसकी, लीवर वर्ट की। और लीवर वर्ट में यहाँ पे एग्जाम्पल किसका दे रखा है, मार्केंशिया का, ठीक है ना। हमने क्या बोला, ब्रायोफाइट्स है, ब्रायोफाइट्स में लीवर वर्ट्स है, लीवर वर्ट्स में आते हैं मार्केंशिया, और उन मार्केंशिया में यहाँ पे क्या दे रखा है, ये दे रखा है हमें फीमेल थैलस और ये दे रखा है हमें मेल थैलस। अब थैलस का मतलब मैंने आपको पहले ही बताया था, थैलस का मतलब होता है ऐसी प्लांट बॉडी जिसमें ट्रू स्टेम, ट्रू रूट या ट्रू लीफ नहीं मिलती है। रूट, स्टेम और लीफ के जैसे स्ट्रक्चर मिलते हैं, जैसे कि रूट लाइक, लीफ लाइक और स्टेम लाइक स्ट्रक्चर, ठीक है। ये ज्यादा एडवांस नहीं होते हैं, तो ऐसे प्लांट बॉडी को बोलते हैं थैलस प्लांट बॉडी। बट लेकिन जो ब्रायोफाइट्स होते हैं वो एल्गी से एडवांस होते हैं, ठीक है ना। चलो, तो सबसे पहले हम क्या देख रहे हैं, ब्रायोफाइट्स में लीवरवर्ट्स, लीवरवर्ट्स के अंदर मार्केंशिया, मार्केंशिया में यहाँ पे हो गया ये फीमेल थैलस और ये हो गया मेल थैलस, ठीक है। अब इसको देख लेते हैं, यहाँ पे ये है फीमेल, ए वाला जो है फीमेल है। तो यहाँ पे सबसे पहले क्या देखेंगे हम, आर्चिगोनियम। तो ये आर्चिगोनियम क्या है, फीमेल सेक्स ऑर्गन है यहाँ पे प्रेजेंट। इसके अलावा यहाँ पे क्या है, आर्चिगोनियोफोर। ये क्या होता है, एक लॉन्ग स्टॉक लाइक स्ट्रक्चर होता है जिसपे आपको सेक्स ऑर्गन मिल रहा है। तो ऑब्वियसली आर्चिगोनियोफोर के ऊपर आपको क्या मिल रहा है, फीमेल सेक्स ऑर्गन, जिसको बोल रहे हैं आर्चिगोनियम, ठीक है, नाम ध्यान रखना। इसके बाद आपको यहाँ पे क्या मिलेगा, गैमा कप मिलेगा। ये स्ट्रक्चर दिख रहे हैं, इन्हें बोलते हैं गैमा कप। अब ये क्या होते हैं, ये मॉडिफाइड बर्ड्स होती हैं, ठीक है, जो कि पेरेंट, अ, प्लांट बॉडी से अलग हो जाती हैं और अलग होने के बाद क्या बना देती है, एक नया इंडिविजुअल बना देती है। जैसे ये जो गैमा कप हैं ये बर्ड लाइक स्ट्रक्चर होते हैं जो मेन प्लांट बॉडी से अलग होंगे।
अलग होने के बाद क्या होंगे, ये जर्मिनेट करेंगे और जर्मिनेट होने के बाद क्या करेंगे, एक नया प्लांट बॉडी यहाँ पे बना देंगे। मतलब कि आप कह सकते हो ये एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में इन्वॉल्व होती है। उसके अलावा यहाँ पे क्या होता है, राइजॉइड होते हैं। राइजॉइड क्या होते हैं, रूट लाइक स्ट्रक्चर होते हैं। तो ये तो हमने बात करी फीमेल थैलस की, क्योंकि इसमें फीमेल सेक्स ऑर्गन है आर्चिगोनियम। अब हम बात करेंगे मेल सेक्स, मेल थैलस की। तो मेल थैलस है तो इसमें मेल सेक्स ऑर्गन होगा जिसे बोलते हैं एंथ्रीडियम, ठीक है। तो ये हो गया एंथ्रीडियम। इसमें ये स्टॉक लाइक स्ट्रक्चर वो है क्या, एंथ्रीडियोफोर, ठीक है। उसके अलावा गैमा कैप है यहाँ पे, वही जो इसका काम होगा हमने देख लिया था, राइजॉइड वही है, रूट लाइक स्ट्रक्चर, ठीक है। अब हम नीचे देखते हैं, तो जो नीचे वाला स्ट्रक्चर है वो किसका है, वो है मॉसेज का, ठीक है ना, मॉसेज का है। इसमें सबसे पहले क्या है, यहाँ पे फ्यूनेरिया एग्जाम्पल हो जाएगा। अब फ्यूनेरिया में आप क्या देख रहे हो, यहाँ पे लिखा हुआ उसने गैमिटोफाइट एंड स्पोरोफाइट दे रखे हैं, ठीक है, समझना इसको। ये सी जो डायग्राम है ये रिप्रेजेंट कर रहा है फ्यूनेरिया को, और फ्यूनेरिया में आपको यहाँ पे लिखा हुआ है गैमिटोफाइट एंड स्पोरोफाइट। फाइट मतलब हो गया प्लांट, ठीक है, गैमिटो मतलब गैमेट, ठीक है, स्पोरो मतलब हो गया स्पोर, फाइट मतलब हो जाएगा प्लांट, ठीक है। तो अब इसको समझना, जो फ्यूनेरिया है उस फ्यूनेरिया में यहाँ पे गैमेटोफाइट और स्पोरोफाइट मिलते हैं। अब गैमेटोफाइट क्या होता है, ऐसी प्लांट बॉडी होती है जो क्या प्रोड्यूस करती है, गैमेट्स को प्रोड्यूस करती है। स्पोरोफाइट ऐसी प्लांट बॉडी होती है जो कि स्पोर्स को प्रोड्यूस करती है, ठीक है। इसको हम अभी एडवांस आगे देखेंगे, अभी आप इतना समझिए, गैमेटोफाइट जो गैमेट्स बनाएगा, स्पोरोफाइट जो स्पोर बनाएगा। और आप यहाँ पे क्या देख रहे हो, जो ये स्पोरोफाइट है ये गैमेटोफाइट के ऊपर ग्रो कर रहा है, है ना। यहां तक तो गैमेटोफाइट हो गया, इसके अलावा ये ऊपर क्या हो जाएगा, स्पोरोफाइट। अब स्पोरोफाइट के भी यहाँ पे पार्ट होते हैं, जैसे कि ये है कैप्सूल पार्ट, ठीक है, ये होता है कैप्सूल पार्ट। ये जो कैप्सूल पार्ट रहता है ना, इसके अंदर क्या होता है, स्पोर का फॉर्मेशन, ठीक है। सीटा क्या होता है, स्टेम लाइक स्ट्रक्चर होता है। उसके अलावा यहाँ पे लीफ प्रेजेंट होती है, ठीक है। गैमेटोफाइट में आप देख रहे हो लीफ प्रेजेंट है और मेन एक्सिस हो गई, ये मेन पार्ट हो जाएगा इसका। इसके अलावा यहाँ पे क्या है, राइजॉइड होते हैं, वही रूट लाइक स्ट्रक्चर, ठीक है। अब ये सारी चीजें हम डिटेल में देखेंगे, अभी सिर्फ स्ट्रक्चर पे ध्यान दीजिए आप, ठीक है। तो अब बात करते हैं यहाँ पे डी जो है वो क्या है, स्फेग्नम, ठीक है, ये है स्फेग्नम गैमेटोफाइट, ठीक है। तो यहाँ पे आपको दिख रहा है एंथ्रीडियल ब्रांच है। अगर एंथ्रीडियल ब्रांच है इसका मतलब यहाँ पे क्या है, मेल सेक्स ऑर्गन प्रेजेंट होगा, ठीक है। और आर्चिगोनियल ब्रांच है मतलब ये क्या है, फीमेल पार्ट हो जाएगा, फीमेल सेक्स ऑर्गन है यहाँ पे प्रेजेंट, और ये ब्रांचेज हो गई उसकी। तो यहाँ पे आप क्या देख रहे हो, स्फैग्नम में आपको आ, एक ही प्लांट बॉडी में मेल पार्ट भी मिल रहा है और फीमेल पार्ट भी मिल रहा है। तो ऐसे प्लांट को क्या बोलते हैं, ऐसे प्लांट को बोलते हैं मोनोशियस प्लांट। मोनोशियस प्लांट क्या होता है, जिसमें मेल पार्ट भी मिलता है और फीमेल पार्ट भी मिलता है। डायोशियस प्लांट क्या होता है, जिसमें आ, मेल जो प्लांट होता है वो अलग होता है और फीमेल प्लांट अलग होता है। ठीक है, चलो आगे देखते हैं। ओके, तो यहाँ से हमें चीजों को समझना है। Bryophytes are also called amphibians of the plant kingdom, ये हमने आपको पहले ही बताया था, because these plants can live in soil but are depend on water for sexual reproduction. ठीक है, ये जो ब्रायोफाइट्स होते हैं ये रहते तो सॉइल पे हैं, बट लेकिन इनको पानी की जरूरत पड़ती है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के लिए। अब कैसे जरूरत पड़ती है पानी की, ये सब अभी हम देखेंगे। They usually occur in damp, ठीक है, कैसे एरिया में मिलते हैं आपको, डैम्प एरिया में मिलते हैं। इसके डैम्प एरिया मतलब जो मॉइस्ट गीले गीले रहते हैं। इसके अलावा ह्यूमिड एरिया में मिलते हैं जहाँ पे नमी बहुत ज़्यादा रहती है। फिर शेडेड लोकेलिटीज़ में आपको ये मिलते हैं। They play an important role in plant succession on bare rock soil. अब इसको समझना, सबसे पहले बात करते हैं बेयर रॉक क्या होता है। बेयर रॉक का मतलब होता है ऐसी चट्टान, ठीक है, ऐसी रॉक जिसके ऊपर कोई प्लांट नहीं उगा हुआ है, ठीक है, ऐसे पहाड़ बोल लो या ऐसी चट्टाने बोल लो जिसके ऊपर कोई भी प्लांट नहीं उगा हुआ है, ठीक है। अब होता क्या है, जैसे कि एग्जांपल लेते हैं, ये एक बेयर रॉक है, ठीक है, इसके ऊपर कोई प्लांट नहीं उग रहा, बट लेकिन अब यहाँ पे क्या होता है, जो ये ब्रायोफाइट्स होते हैं ना, वो यहाँ पे आते हैं और ब्रायोफाइट्स यहाँ पे क्या सिक्रीट करते हैं, ऑर्गेनिक एसिड को सिक्रीट करते हैं। ये ऑर्गेनिक एसिड क्या करते हैं, ये जो बेयर रॉक है इसको ब्रेक करते हैं, ठीक है ना, इस बेयर रॉक को क्या करते हैं, ब्रेक करते हैं। अब जब ये रॉक ब्रेक होगी तो इससे बन जाएगी यहाँ पे सॉइल, फर्टाइल सॉइल बनना शुरू हो जाएगी, और फिर उसके बाद यहाँ पे प्लांट जो है वो ग्रो होना शुरू हो जाएंगे सॉइल पे। तो आप समझ रहे हो, एक बेयर रॉक थी जिसके ऊपर कोई प्लांट नहीं उग सकता था, बट लेकिन वहां पे ब्रायोफाइट्स आए, ब्रायोफाइट्स ने ऑर्गेनिक एसिड्स को सिक्रीट किया, इस एसिड की मदद से ये जो रॉक है ये डिसॉल्व हो गई, डिसइंटीग्रेट हो गई, और इस रॉक से क्या बनना शुरू हो गए, सॉइल बननी शुरू हो गई, और फिर उस सॉइल, जब सॉइल बन गई तो उसके ऊपर प्रॉपर प्लांट उगना शुरू हो गए। तो एक तरीके से आप कह सकते हो ब्रायोफाइट्स ने यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल निभाया है, ऐसी जगह पे प्लांट को उगा, उगने में मदद करी जहाँ पे प्लांट नहीं उग सकते थे, ठीक है। तो इसको बोला जाता है प्लांट ससेशन, ठीक है, प्लांट का वहां पे ग्रो होना ऐसी जगह पे जहां पे अभी तक प्लांट ग्रो नहीं हुआ था। तो इसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल निभाता है ब्रायोफाइट्स। क्लियर।
The plant body of bryophytes is more differentiated than that of algae. सही बात है, जो ब्रायोफाइट्स की प्लांट बॉडी होती है वो ज़्यादा डिफरेंशिएटेड, ज़्यादा एडवांस रहती है as compare to algae. Then इसके बाद क्या है, it is thallus like, but लेकिन ब्रायोफाइट्स की जो बॉडी होती है थैलस लाइक होती है। हमें पता है क्या होता है थैलस लाइक, जिसके ट्रू स्टेम और ट्रू स्टेम, रूट और लीफ नहीं होते हैं, ठीक है। एंड प्रोस्ट्रेट और इरेक्ट होती है, मतलब सीधी रहती है plant body, and attach to the substratum by unicellular और मल्टीसेलुलर राइजॉइड। और जो ब्रायोफाइट्स होते हैं ये अपने सबस्ट्रेटम से, जैसे चट्टान से या जमीन से जुड़े हुए रहते हैं, किसकी मदद से, राइजॉइड की मदद से, जो कि रूट लाइक स्ट्रक्चर होते हैं। और ये यूनिसेलुलर भी हो सकते हैं और ये मल्टीसेलुलर भी हो सकते हैं, ठीक है। They lack true root, stem और लीफ, ये हमने पढ़ लिया, इसमें ट्रू रूट, स्टेम, लीफ नहीं मिलता है, इसीलिए तो इसको थैलस बॉडी बोलते हैं। They may possess root like structure होता है, लीफ लाइक स्ट्रक्चर होता है और स्टेम लाइक स्ट्रक्चर होता है। The main plant body of bryophytes is haploid. अब हमें यहाँ से चीजों को समझना है इस, अ, किसकी मदद से, ये जो लाइफ साइकिल मैंने यहाँ पे जो चार्ट सा बना रखा है इसकी मदद से हम समझेंगे, ठीक है। अब वो जगह कम थी इसलिए थोड़ा घिचपिच हो गया, बट सम-, समझने की कोशिश करना आप। देखो ब्रायोफाइट्स की जो मेन प्लांट बॉडी होती है वो हैप्लॉइड नेचर की होती है, ठीक है, हैप्लॉइड नेचर की। दो होता है ना, एक होता है हैप्लॉइड, एक होता है डिप्लॉइड। हैप्लॉइड का मतलब होता है, जैसे हमारी बॉडी में क्या होता है, हैप्लॉइड का मतलब होता है कि अगर ऐसा सेल जिसमें 23 क्रोमोसोम होंगे तो वो तो हैप्लॉइड होता है हमारी बॉडी में, जिसको एन भी लिखते हैं। और डिप्लॉइड क्या होता है, जिसमें क्रोमोसोम का नंबर 46 होता है, उसको लिखते हैं टू एन, ठीक है। तो ये हो गया डिप्लॉइड। तो यहाँ पे हम क्या समझे, जो ब्रायोफाइट्स होते हैं उसकी जो मेन प्लांट बॉडी होती है, मेन प्लांट बॉडी कौन सी होती है, गैमेटोफाइट, ठीक है। देखो थोड़ा थोड़ा आराम से समझना है ना, थोड़ा टाइम लूँगा मैं यहाँ पे। हमने क्या पढ़ा है, ब्रायोफाइट्स में यहाँ पे दो बॉडी है, दो बॉडीज रहती हैं, एक होती है गैमेटोफाइट और एक होती है स्पोरोफाइट। ये अभी हमने ऊपर देखा था। स्पोरोफाइट कौन सी प्लांट बॉडी थी, जो स्पोर बनाती है। गैमेटोफाइट कौन सी होती है, जो गैमेट बनाती है, ठीक है। अब जो मेन प्लांट बॉडी होती है वो कैसी होती है, गैमेटोफाइट होती है। और गैमेटोफाइट कैसी होती है, यहाँ पे हैप्लॉइड नेचर की होती है, मतलब एन नेचर की होती है वो, ठीक है। तो it produce gametes, hence is called a gametophyte. तो कंफ्यूज मत होना, ब्रायोफाइट्स की जो मेन प्लांट बॉडी होती है उसे बोलते हैं गैमेटोफाइट, और वो गैमेट्स को प्रोड्यूस करती है और वो हैप्लॉइड होती है। Then the sex organs in bryophytes are multicellular. अब जो ब्रायोफाइट्स के सेक्स ऑर्गन्स होते हैं वो कैसे होते हैं, मल्टीसेलुलर होते हैं। अब सेक्स ऑर्गन के नाम क्या है, the male sex organ is called antheridium, ये हमने देखा था।
और, और जो एंथ्रीडियम होता है मेल सेक्स ऑर्गन, ये प्रोड्यूस करता है बाईफ्लैजिलेट, बाईफ्लैजिलेटेड एंथ्राजॉइड्स। तो एंथ्राजॉइड्स क्या हो गए? मेल गैमेट हो गए, ठीक है, जो किससे प्रोड्यूस होते हैं? एंथ्रा, एंथ्रीडियम से प्रोड्यूस होते हैं, ठीक है ना। एंथ्राजॉइड्स तो क्या हो गए? मेल गैमेट हो गए, जो किससे प्रोड्यूस होते हैं? एंथ्रीडियम से प्रोड्यूस होते हैं। अब यहाँ पे जो एंथ्राजॉइड्स होते हैं कैसे होते हैं? बाईफ्लैजिलेटेड, मतलब ऐसे करके तो इसमें दो फ्लैजिला प्रेजेंट होंगे। दो फ्लैजिला इसका मतलब क्या है? ये मूव करेंगे, ठीक है, ये मूवमेंट करेंगे। और कहाँ मूवमेंट करेंगे? पानी में। हमने क्या चीज पढ़ी थी कि जो ब्रायोफाइट्स होते हैं वो क्या होते हैं? Amphibians of the plant kingdom होते हैं। क्यों? क्योंकि जो ब्रायोफाइट्स होते हैं वो रहते तो जमीन में हैं, बट उनको पानी की जरूरत पड़ती है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के लिए, तो इसलिए ये जो, ये जो एंथ्राजॉइड्स होते हैं ना, ये पानी में मूव करते हैं, ठीक है। The female sex organ called archegonium. तो फीमेल सेक्स ऑर्गन का नाम क्या है? आर्चिगोनियम इज फ्लास्क शेप्ड। इसकी शेप कैसी होती है? फ्लास्क की तरह होती है। And produce a single egg, और इसके अंदर एक सिंगल एग प्रोड्यूस होता है। अगर इसका स्ट्रक्चर मैं यहाँ पे बनाऊं तो ऐसे ऐसे करके होता है, फ्लास्क शेप ना, इस तरीके से। ये क्या है? आर्चिगोनियम का स्ट्रक्चर, और इसके अंदर एक यहाँ पे सिंगल एग प्रोड्यूस होता है, ठीक है। तो क्विक क्विक रिकैप करते हैं। हमने क्या पढ़ा? जो ब्रायोफाइट्स होते हैं उसमें दो बॉडी होती, दो बॉडी होती है। एक होती है गैमेटोफाइट जो गैमेट्स बनाती है, और वो कैसी होती है? हैप्लॉइड होती है। और एक होती है स्पोरोफाइट जो कि स्पोर बनाती है, और वो डिप्लॉइड होती है, ठीक है, वो हम पढ़ेंगे आगे। अभी हम बात कर रहे हैं गैमेटोफाइट की। गैमेटोफाइट प्लांट बॉडी है, इसका मतलब उसमें क्या होंगे? गैमेट्स बनेंगे। और गैमेट्स कहाँ बनेंगे? सेक्स ऑर्गन्स में बनेंगे। तो मेल सेक्स ऑर्गन का नाम क्या है? एंथ्रीडियम। उसमें मेल सेक्स जो मेल गैमेट जो बन रहा है वो क्या है? एंथ्राजॉइड, ठीक है, जो कि बाइफ्लैजिलेटेड होता है। इसी तरीके से फीमेल सेक्स ऑर्गन जो है वो क्या है? आर्चिगोनियम, ठीक है, और वो क्या प्रोड्यूस कर रहा है? सिंगल एग को। अब antherozoids are release into water where they come in contact with the archegonium. अब जो एंथ्राजॉइड्स हैं जो कि मेल गैमेट हैं वो पानी में रिलीज हो जाते हैं, और पानी में वो मूव करते करते कहाँ तक पहुँच जाते हैं? आर्चिगोनियम तक, मतलब फीमेल सेक्स ऑर्गन तक पहुँच जाते हैं, क्योंकि वहाँ पे फर्टिलाइजेशन करना है। आपको पता है ना, मेल गैमेट जो है एंथ्री एंथ्राजॉइड, उसको किससे मिलना है? एग से मिलना है। तो एग से तभी मिलेगा ना जब वो फीमेल सेक्स ऑर्गन के पास पहुंचेगा, मतलब आर्चिगोनियम के पास पहुंचेगा, ठीक है। चलो इतना हम लोगों ने अभी समझा। अब इसको ना हम थोड़ा समझ लेते हैं इस डायग्राम की मदद से, तो ठीक है, ध्यान देना। देखो सबसे पहले यहाँ पे क्या है, ये है फीमेल गैमेटोफाइट, ठीक है, फीमेल गैमेटोफाइट। मैंने यहाँ पे एन लिखा है, इसका मतलब ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा हैप्लॉइड प्लांट बॉडी। हमें पता है यहाँ पे हैप्लॉइड होता है जो गैमेटोफाइट होता है, तो फीमेल गैमेटोफाइट हो गया जो कि एन से रिप्रेजेंट हो रहा है। इसमें क्या होगा, इसमें प्रेजेंट होगा फीमेल सेक्स ऑर्गन जो कि क्या है, उसका नाम है आर्चिगोनियम, ठीक है। तो ये यहाँ पे मैंने आर्चिगोनियम इस तरीके से फ्लावर शेप का बना दिया। इसके अंदर ये क्या है, इसके अंदर ये है एग, ठीक है, ये एग प्रेजेंट है इसमें, क्लियर। फिर यहाँ पे आता है ये मेल गैमेटोफाइट हो गया ये। अब जो मेल गैमेटोफाइट है वो भी कैसा है, हैप्लॉइड ही होगा, क्योंकि गैमेटोफाइट हैप्लॉइड होता है। देन मेल गैमेटोफाइट है तो उसमें क्या प्रेजेंट होगा, मेल सेक्स ऑर्गन जो कि एंथ्रीडियम होगा, ठीक है। एंथ्रीडियम ये बना दिया मैंने। एंथ्रीडियम में क्या बनता है, एंथ्राजॉइड्स बनते हैं, तो ये हो गए एंथ्राजॉइड्स, ठीक है। अब ये एंथ्राजॉइड्स वाटर में मूव कर रहे हैं और ये मूव करते करते कहाँ जा रहे हैं, ये जा रहे हैं फीमेल सेक्स ऑर्गन में, और फीमेल सेक्स ऑर्गन में जाते ही ये किससे मिल जाएंगे, एग से मिल जाएंगे। तो जो मेल गैमेट हैं वो फीमेल गैमेट से मिल गए, मतलब यहाँ पे क्या हो गया, फर्टिलाइजेशन, ठीक है, क्लियर है। फर्टिलाइजेशन के बाद क्या बनेगा, यहाँ पे जाइगोट बनेगा। अच्छा, फर्टिलाइजेशन कहाँ होगा, फर्टिलाइजेशन होगा फीमेल सेक्स ऑर्गन में जो कि आर्चिगोनियम है, उसी के अंदर होगा, और उसी के अंदर क्या बनेगा, जाइगोट बनेगा, ठीक है, समझ रहे हो बात को, ओके। जाइगोट, अब देखो जाइगोट जो होगा वो कैसा होगा, डिप्लॉयड नेचर का हो जाएगा, क्योंकि मेल गैमेट एन है, फीमेल गैमेट एन है, तो दोनों मिलेंगे तो क्या बनेगा, टू एन बनेगा, मतलब जाइगोट यहाँ पे टू एन हो गया। अब जाइगोट डेवलप करेगा और क्या बना देगा, एम्ब्रियो, ठीक है। तो एम्ब्रियो यहाँ पे बन रहा है, ये अंदर एम्ब्रियो बन गया, ठीक है ना। ये सब कहाँ हो रहा है, ये सब हो रहा है फीमेल गैमेटोफाइट के अंदर, है ना, ये सब फीमेल गैमेटोफाइट में ही तो हो रहा है ना, क्लियर है, ठीक है। देन अब यहाँ पे आती है एक अलग बात, जो ये एम्ब्रियो है ये डेवलप करके क्या बनाएगा, एक स्ट्रक्चर बनाएगा जिसको बोलते हैं स्पोरोफाइट, ठीक है। जो ये एम्ब्रियो है ये डेवलप करके क्या बनाएगा, स्पोरोफाइट बनाएगा। स्पोरोफाइट हमने क्या पढ़ा था, ऐसी प्लांट बॉडी जो स्पोर्स बनाती है, तो ये एम्ब्रियो डेवलप करके स्पोरोफाइट बना देगा। स्पोरोफाइट भी कैसा होगा, डिप्लॉयड नेचर का होगा। क्लियर है अभी इतना, ठीक है। अब देखो, अब सिंपल सी बात समझना, हमने जो देखा फर्टिलाइजेशन, वो फर्टिलाइजेशन कहाँ हुआ, फीमेल सेक्स ऑर्गन के अंदर हुआ। फीमेल सेक्स ऑर्गन कहाँ पे प्रेजेंट है, ये यहाँ पे प्रेजेंट है इधर, ठीक है, फीमेल गैमेटोफाइट के ही ऊपर होगा। तो ये जो भी डेवलपमेंट हो रहा है, ये जाइगोट बन रहा है, एम्ब्रियो बन रहा है, ये सब कहाँ बन रहा है, फीमेल गैमेटोफाइट में बन रहा है।
ठीक है, क्लियर है। तो फीमेल गैमेटोफाइट के ऊपर एम्ब्रियो बन गया, एम्ब्रियो से क्या बन जाएगा, स्पोरोफाइट बन जाएगा। तो एक्चुअल में जो स्पोरोफाइट बना ये किसके ऊपर बना, फीमेल गैमेटोफाइट के ऊपर बना। तो यहाँ पे लिखा है फीमेल गैमेटोफाइट बेयर्स स्पोरोफाइट। ये जो फीमेल गैमेटोफाइट है इसी के ऊपर क्या बन गया, स्पोरोफाइट बन गया। ठीक है, तो स्पोरोफाइट का नेचर क्या है, डिप्लॉयड, और गैमेटोफाइट कैसा है, हैप्लॉइड। क्लियर है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होगा, ये जो स्पोरोफाइट है ये क्या बनाएगा, स्पोर्स बनाएगा। तो यहाँ पे देखो ये स्पोर्स बन गए। ठीक है, अब ये जो स्पोर्स बने, ठीक है, ये स्पोर्स, अ, बनने के बाद क्या बना देंगे, फिर से फीमेल गैमेटोफाइट, नए फीमेल गैमेटोफाइट और नए मेल, मेल गैमेटोफाइट को यहाँ पे बना देंगे। ठीक है, तो यार इसमें मैंने ज़्यादा टाइम लगाया और इस पे टाइम लगना भी ऑब्वियस था क्योंकि ये थोड़ा समझ में नहीं आता है। ठीक है, आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। तो अगर आपको यहाँ पे वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ यार लाइक करिए। ठीक है, चलो अब आगे बढ़ते हैं। अब वही चीज़ हम यहाँ पे देखेंगे जो हमने पढ़ी। The antherozoid fuse with the egg to produce the zygote. Fertilization हो जाएगा, फर्टिलाइजेशन के बाद क्या बन जाएगा, जाइगोट बन जाएगा, ये हमने देखा। Zygote do not undergo reductional division immediately. Zygote में रिडक्शनल डिवीजन नहीं होगा। रिडक्शनल डिवीजन का मतलब होता है मियोसिस, मियोसिस नहीं होगा। यहाँ पे क्या होगा, they produce a multi cellular body called sporophyte. जो, अ, जाइगोट है वो एम्ब्रियो बनाएगा, एम्ब्रियो से बन जाएगा यहाँ पे स्पोरोफाइट। ठीक है, अब जो स्पोरोफाइट होता है वो is not free living but attach to photosynthetic gametophyte. ये इंपॉर्टेंट लाइन है। जो स्पोरोफाइट होता है वो अलग से नहीं रहता कहीं, वो स्पोरोफाइट किसके ऊपर ग्रो कर रहा है, फीमेल गैमेटोफाइट के ऊपर ग्रो कर रहा है, क्योंकि वो उसी के ऊपर बना है। समझ रहे हो ना। अब ये जो स्पोरोफाइट होता है ये अलग से क्यों नहीं रहता, क्योंकि स्पोरोफाइट को क्या चाहिए, खाना चाहिए, और स्पोरोफाइट फोटोसिंथेसिस नहीं कर सकता, तो उसको कुछ ऐसा चाहिए जो फोटोसिंथेसिस करे, और वो कौन करता है फोटोसिंथेसिस, यहाँ पे गैमेटोफाइट करता है। तो गैमेटोफाइट फोटोसिंथेसिस करेगा और फोटोसिंथेसिस के बाद जो खाना मिलेगा वो कुछ खाना कौन ले लेगा, ये जो ऊपर स्पोरोफाइट प्रेजेंट है। ठीक है, ये गैमेटोफाइट में फोटोसिंथेसिस होगा और फोटोसिंथेसिस का कुछ पोर्शन स्पोरोफाइट को मिल जाएगा, इसलिए स्पोरोफाइट उसके साथ जुड़ा हुआ रहता है। और लिखा भी है and derive nutrition from it, और स्पोरोफाइट गैमेटोफाइट से न्यूट्रिशन लेता है। <laughs> ठीक है, ठीक है, मुझे ऐसा लग रहा है कि कंफ्यूजन हो रहा है। ठीक है, अगर आपको कंफ्यूजन हो रहा है तो आप बैक करके देख सकते हैं एक बार स्लोली स्लोली इस वीडियो को। ठीक है, चलो, some cells of the sporophyte undergo reductional division. अब ये जो स्पोरोफाइट होता है, स्पोरोफाइट में क्या होगा, रिडक्शनल डिवीजन होगा। रिडक्शनल डिवीजन का मतलब क्या होता है, अगर ये टू एन है, टू एन है मतलब ये कौन है, ये डिप्लॉयड है, और डिप्लॉयड प्लांट बॉडी कौन सी है, स्पोरोफाइट है, अपने को पता है। इसमें रिडक्शनल डिवीजन होगा तो इससे जो कुछ भी बनेगा वो कैसा हो जाएगा, हैप्लॉइड हो जाएगा, क्योंकि रिडक्शन हुआ है, ठीक है ना। और ये क्या हुआ, मियोसिस हुआ। क्लियर। अब ये जो बने हैं ये क्या हैं, यही तो स्पोर्स हैं, स्पोरोफाइट में स्पोर्स बने, और ये स्पोर्स क्या बनाएँगे, गैमेटोफाइट को बनाएँगे। तो हैप्लॉइड स्पोर्स से हैप्लॉइड ही तो गैमेटोफाइट बनेगा ना, इसीलिए जो गैमेटोफाइट होते हैं वो हैप्लॉइड होते हैं, क्योंकि वो हैप्लॉइड स्पोर से बने हैं, ठीक है। To produce haploid spores, these spore germinate to produce gametophyte, और ये स्पोर जर्मिनेट करके क्या बना देंगे, गैमेटोफाइट को बना देंगे, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। Bryophytes in general are of little economic importance. जो ब्रायोफाइट्स होते हैं उसकी कोई इकोनॉमिकल इंपॉर्टेंस इतनी ज़्यादा नहीं होती है, वो हमारे लिए इतना यूजफुल नहीं होते हैं। But some mosses provide food for herbaceous mammals, birds and other animals. तो जो मॉसेस होते हैं, कुछ मॉसेस वो फूड प्रोवाइड करते हैं हर्बेशियस मैमल्स को, बर्ड्स को और एनिमल्स को। फिर स्पीसीज ऑफ स्फैग्नम, ये क्वेश्चन आता है, ठीक है। स्पीसीज ऑफ स्फैग्नम, स्फैग्नम क्या एक मॉस है, प्रोवाइड पिट, ठीक है। अब ये पिट क्या होता है एक्चुअली, जब ये जो मॉस है ना, जब ये डेड हो जाते हैं, डिकम्पोज होने लगते हैं, सड़ने लगते हैं, तो उनसे एक फाइब्रस मटेरियल बनता है, ठीक है। मॉसेस जब डेड हो जाते हैं, डिग्रेड हो जाते हैं, तो उससे एक फाइब्रस मटेरियल बनता है जिसको बोलते हैं पिट, ठीक है। That has long been used as fuel. ये जो पिट होता है ना, जलता है, तो इसको फ्यूल की तरह यूज कर सकते हैं। And as packing material for transshipment of living materials because of their capacity to hold water. अब ये जो पिट है ना, इस पिट का इस्तेमाल किस लिए किया जाता है, जब जैसे ट्रक्स में किसी प्लांट को लेके जाना है, किसी लिविंग मटेरियल को लेके जाना है ट्रक में, ठीक है, दूर दूर तक लेके जाना है, तो ट्रक के अंदर क्या होनी चाहिए, नमी बनी रहनी चाहिए, तभी तो वो लिविंग मटेरियल जिंदा रहेगा। तो उस नमी को बनाने के लिए पिट का इस्तेमाल होता है, क्योंकि पिट में क्या होती है, वाटर होल्डिंग कैपेसिटी होती है, वाटर को होल्ड करके रखता है, ठीक है। Mosses along with lichens are the first organisms to colonize rocks and hence are of great economical importance. हमने क्या पढ़ा था, हमने ऊपर पढ़ा था जो ब्रायोफाइट्स होते हैं ना, वो क्या करते हैं, बेयर रॉक को, जो बेयर रॉक थी उसको तोड़ दे रहे थे, जिससे वहां पे मिट्टी बन जा रही थी, और फिर उससे क्या फायदा हो रहा था कि वहां पे नए नए प्लांट ग्रो कर रहे थे। तो यहाँ पे वही चीज बोल रही है, बोल रहा है वो, जो मॉसेज होते हैं वो लाइकेन के साथ मिलके, ठीक है, मॉसेज लाइकेन के साथ मिलके क्या करते हैं, रॉक्स को ब्रेक कर देते हैं और उससे मिट्टी बनाते हैं, और फिर उस वहाँ पे कॉलोनीज बन जाती है, वहाँ पे नए नए प्लांट उग जाते हैं। तो इसकी इकोनॉमिकल इंपॉर्टेंस काफ़ी ज़्यादा है।
They decompose rocks making the substrate suitable for the growth of higher plants. तो वही चीज बोली उसने, रॉक्स को डिकम्पोज करेगा, डिकम्पोज करने के बाद सबस्ट्रेट बनाएगा, मतलब मिट्टी बनाएगा, जिससे नए नए प्लांट वहां पे ग्रो, ग्रो कर सकते हैं। Since mosses from dense mats on the soil, अभी जो मॉसेस होते हैं ना डेंस मैट बना देते हैं सॉइल में, ठीक है, इससे फायदा क्या होगा, they reduce the impact of falling rain and prevent soil erosion. आप समझते हो सॉइल इरोजन क्या होता है? जब पहाड़ों में होता है जनरली ना ये, जब बहुत ज़्यादा बारिश आ जाती है तो बारिश आने से क्या होता है, मिट्टी ना बह जाती है। बट लेकिन ये मॉसेस जो रहते हैं ये क्या रहते हैं, डेंस मैट बना देते हैं सॉइल में, मतलब सॉइल को ये पकड़ के रखते हैं। तो सॉइल क्या होती है, भारी बारिश में भी नहीं बहती है, मतलब सॉइल इरोजन नहीं होता है। The bryophytes are divided into liverworts and mosses, इन दोनों में डिवाइड कर दिया जाता है ब्रायोफाइट्स को। अब बात करते हैं लीवरवर्ट्स की। The liverworts grow usually in moist area में मिलते हैं, शेडी हैबिटेट्स में मिलते हैं, such as bank of streams, ठीक है, मार्शी ग्राउंड्स में मिलते हैं, damp soil, bark of tree and deep in the wood, इन सारी जगह मिलते हैं। The plant body of liverwort is thalloid, thalloid होती है ऑब्वियसली, ठीक है, मतलब इसमें वही ट्रू रूट, स्टेम और लीफ नहीं होते हैं। एग्जाम्पल है Marchantia. The thallus is dorsiventral. अब थैलस डॉर्सी वेंट्रल इसका मतलब क्या होता है, जो आप देखोगे कि थैलस का जो आगे का पोर्शन होगा, जो पीछे का पोर्शन होगा ना, ये क्लियरली डिफ्रेंशिएट होगा। जैसे कि हमारा हाथ है, हमारे हाथ में एक आगे का पोर्शन है, एक पीछे का पोर्शन है, ठीक है, तो हम उसको आसानी से डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं कि भाई ये आगे का है, ये पीछे का है। तो डॉर्सी वेंट्रली हम इसको चेक कर सकते हैं, मतलब पता कर सकते हैं कि ये आगे का पोर्शन है, ये पीछे का पोर्शन है, वो डिफरेंट रहेंगे दिखने में। And closely appressed to the substrate. Appressed का मतलब होता है क्लोज टू द सबस्ट्रेट, मतलब जैसे सॉइल में, मतलब सॉइल है ये, ठीक है, इस सॉइल में मार्केंशिया ग्रो कर रहा है, तो मार्केंशिया जो है ना वो सॉइल के साथ एकदम चिपका हुआ रहता है, ठीक है। The leaf, leafy members have tiny leaf like appendages in two rows on the stream stem like structure. तो ऐसे स्टेम लाइक स्ट्रक्चर है, इसमें क्या होगा, इस तरीके से टू रोज में ये लीफ लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट होंगे, ठीक है, ये हमने ऊपर भी देखा था। Asexual reproduction in the liverworts take place by fragmentation of thalli. अब एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन कैसे होता है, जो थैलस होता है वो फ्रेगमेंट्स में डिवाइड हो जाता है, मतलब फ्रेगमेंटेशन हो जाता है यहाँ पे, समझ रहे हो ना। जैसे ये ऐसी बना देता हूँ मैं, ठीक है, फटाफट अभी ये थैलस है, ठीक है, इस थैलस में क्या हो जाएगा, फ्रेगमेंटेशन। फ्रेगमेंटेशन मतलब ये फ्रेगमेंट्स में डिवाइड हो जाएंगे, टुकड़ों में डिवाइड हो जाएंगे, और फिर ये जो टुकड़े हैं ये बाद में ग्रो करके नए लीवरवर्ट्स को बना देंगे। दूसरा ये कैसे कर सकते हैं sexual reproduction, by the formation of specialised structure called gamma cup, हमने पढ़ा भी था। गैमा जो होते हैं वो क्या होते हैं, बड लाइक स्ट्रक्चर होते हैं, और ये गैमा जो मेन प्लांट बॉडी होती है उससे अलग हो जाते हैं, और ये गैमा जब जर्मिनेट करते हैं तो नए प्लांट बॉडी को ग्रो कर देते हैं।
गैमी आर ग्रीन, ग्रीन होते हैं, मल्टीसेलुलर होते हैं, एसेक्सुअल बर्ड्स होती हैं, which developed in small receptacle called gemma cup located on the thalli. ठीक है, अब देखो ऐसे देखा था ना हमने, ऐसे करके गैमा कप होते हैं, ऐसे हमने देखे थे। तो ये जो गैमा कप होते हैं ना, इनके अंदर आपको क्या मिलते हैं, गैमी मिलते हैं। ठीक है, तो ये जो गैमी रहते हैं ये क्या होती है, एसेक्सुअल बर्ड होती हैं, जो अलग होकर के क्या बना देती है, नए प्लांट को ग्रो कर देती है। The gemma become detach from the parent body, सही है, गैमा जो होता है वो पेरेंट बॉडी से अलग हो जाता है, and germinate to form new individual, और नए इंडिविजुअल को ग्रो कर देते हैं। Then during sexual reproduction male and female sex are organs are produce either on the same और ऑन डिफरेंट थैली। अब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की अगर हम बात करेंगे तो इसमें क्या होता है कि अगर सेम थैली है, मतलब एक ही प्लांट बॉडी है, ठीक है, इस प्लांट बॉडी के अंदर आपको मेल पार्ट भी मिल रहा है और फीमेल पार्ट भी मिल रहा है, ऐसा भी हो सकता है। और ऐसा भी हो सकता है कि मेल पार्ट अलग है और फीमेल पार्ट अलग है, मतलब दो अलग अलग थैली है, फीमेल थैली और मेल थैली। ठीक है, तो अगर एक ही थैली में दोनों <laughs> एक ही थैली, एक ही थैली में अगर आपको दोनों मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट मिल रहे हैं तो ऐसे प्लांट को क्या बोलते हैं, मोनोशियस प्लांट्स। और अलग अलग मिल रहे हैं तो ये क्या होते हैं, डायोशियस होते हैं। The sporophyte is differentiated to foot, seta and capsule. ठीक है, जो स्पोरोफाइट होता है उसमें फुट, सीटा और कैप्सूल मिलता है। कैप्सूल के अंदर आपको पता है क्या प्रोड्यूस होते हैं, स्पोर्स। तो after meiosis spores are produce within the capsule. देखो हमने क्या पढ़ा है, स्पोरोफाइट जो होता है हैप्लॉइड होता है, डिप्लॉइड होता है, गैमेटोफाइट हैप्लॉइड होता है या डिप्लॉइड होता है, इसका कमेंट में प्लीज आंसर दीजिए। These spores germinate to form free living gametophyte. और हमने पढ़ा भी है जो स्पोर्स होते हैं ये जर्मिनेट करने के बाद क्या बना देते हैं, गैमेटोफाइट को बना देते हैं, जो कि फ्री लिविंग होते हैं, ये किसी पे डिपेंड नहीं होते। ठीक है, चलो लास्ट आते हैं मॉसेस पे। Mosses, the predominant stage of life cycle of mosses is the gametophyte. अब जो मॉसेस की प्रीडोमिनेंट स्टेज होती है वो कौन सी होती है, गैमेटोफाइट स्टेज होती है। ठीक है, अब ये जो गैमेटोफाइट स्टेज होती है ना, इसकी, इसकी भी यहाँ पे क्या रहती है, दो स्टेजेस रहती है। ठीक है, देखते हैं। The first stage is the protonema stage, important है। जो गैमेटोफाइट होती है वो दो स्टेजेस में डिवाइडेड है। एक होती है पहली स्टेज जिसे बोलते हैं प्रोटोनीमा स्टेज। इसमें क्या होता है, प्रोटोनीमा स्टेज कैसे डेवलप्ड होती है, which develop directly from a spore. तो देखना, स्पोरोफाइट है, फुट सीटा कैप्सूल हमने पढ़ा है, तो कैप्सूल के अंदर ये स्पोर बना, ये स्पोर जो है ये जर्मिनेट करके सबसे पहले क्या बनाएगा, प्रोटोनीमा स्टेज बनाएगा। ठीक है, प्रोटोनीमा स्टेज सबसे पहले बनेगी जो कि स्पोर से बनेगी। It is creeping green, creeping होती है, क्रीपिंग मतलब जो ऐसे नीचे नीचे जो ऐसे रहती है ना, फैल जाती है जो सॉइल में, इस तरीके से जाल सा बना देती है। ग्रीन होती है, ब्रांच्ड होती है एंड फ्रिक्वेंटली फिलामेंटस स्टेज होती है। तो इस तरीके से इसमें स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट होते हैं। The second stage is the leafy stage. Second stage जो होगी, पहली वाली तो ये हो गई प्रोटोनीमा वाली, ठीक है। तो इसके बाद क्या आती है, लीफी स्टेज आती है, which develop from the second secondary protonema as the lateral bud. तो यहाँ पे लेटरल बड की फॉर्म में क्या होता है, ये जो लीफी स्टेज है ये प्रोड्यूस होती है। They consist of upright slender axis bearing spirally arranged leaves. तो इसमें आपको ये लीफी स्टेज है, तो इसमें क्या होती है, लीव्स आपको स्पाइरली अरेंज मिलेंगी, ठीक है। और ये कैसी होती है, अपराइट होती है, सीधी होती है ये, ये वाली जो स्टेज रहती है। दे आर, देखो समझना, जो प्रोटोनीमा स्टेज थी वो तो कैसी थी, नीचे नीचे तय, मतलब जमीन में चिपकी हुई थी, ठीक है, क्रीपिंग थी वो। बट लेकिन जो ये वाली स्टेज होती है लीफी स्टेज, ये इस कैसी होती है, इस स्लेंडर होती है, अपराइट होती है, सीधी रहती है, ठीक है, और इसमें लीव्स भी प्रेजेंट रहती है। They are attach to the soil through the multicellular and branch rhizoid, ठीक है, इसमें राइजॉइड प्रेजेंट होता है जो कि मल्टीसेलर होता है, ब्रांच्ड होता है। राइजॉइड मतलब root like structure. This stage bear the sex organ. तो ये वाली जो लीफी स्टेज होती है इसके अंदर आपको सेक्स ऑर्गन मिलेंगे। जो प्रोटोनिमा स्टेज है उसमें आपको यहाँ पे सेक्स ऑर्गन नहीं मिलते हैं। Vegetative reproduction in mosses is by fragmentation. जो वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन होता है मॉसेस में वो फ्रेगमेंटेशन की मदद से भी होता है यहाँ पे, एंड बडिंग की मदद से भी होता है इन द सेकेंडरी प्रोटोनीमा, ठीक है। जो दूसरा वाला जो सेकेंडरी प्रोटोनीमा बनता है उसमें फ्रेगमेंटेशन होता है और बडिंग भी होती है। In sexual reproduction, the sex organs antheridia and archegonia are produced at the apex of the leafy shoot. ऊपर की तरफ को बनता है, इसका डायग्राम भी हमने ऊपर देखा है, ठीक है। तो एंथ्रीडिया आर्चिगोनिया बनेंगे जो सेक्स ऑर्गन होते हैं। ये पूरा लाइफ साइकिल हमने वैसे देख लिया है। आफ्टर फर्टिलाइजेशन जाइगोट जो होता है, जाइगोट बनता है, जाइगोट फिर स्पोरोफाइट बनाता है, ठीक है। फिर स्पोरोफाइट में आपको मिलते हैं फुट सीटा कैप्सूल, कैप्सूल के अंदर क्या बनते हैं, स्पोर्स बनते हैं, और स्पोर जर्मिनेट करके फिर से गैमेटोफाइट बना देते हैं। The sporophyte in mosses is more elaborate than that in liverworts. तो जो मॉसेज वाला मतलब स्पोरोफाइट जो आपको मॉसेज में मिलेगा वो ज़्यादा इलेबोरेट है as compare to the liverwort का स्पोरोफाइट। तो कैप्सूल कंटेन स्पोर्स, कैप्सूल में स्पोर्स होता है। Spores are formed after meiosis, always meiosis से ही बनेगा यहाँ पे स्पोर, क्योंकि जो स्पोरोफाइट स्टेज होती है वो डिप्लॉयड होती है। इसमें क्या होगा, मियोसिस होगा और फिर हैप्लॉइड स्पोर्स यहाँ पे बनेंगे। The mosses have an elaborate mechanism of spore dispersal. अब ये जो यहाँ पे स्पोर फॉर्मेशन होगा, ये स्पोर्स का डिस्पर्सल होगा, मतलब ये बाहर को निकल जाएंगे, ठीक है ना। जो कैप्सूल है उसमें बन गए, अब कैप्सूल से बाहर निकलेंगे।
तो जो ये स्पोर डिस्पर्सल, स्पोर के फैलाने का तरीका है ना प्लांट का, वो काफ़ी ज़्यादा इलेबोरेट है, ठीक है। Common example of mosses are Funaria, Polytrichum and Sphagnum, ये इसके एग्जाम्पल है, ठीक है। ये हमने फिगर 3.2 में भी देखा था। तो इतना ही रहने देते हैं इस वीडियो में। तो अब हम बात करेंगे इसके नेक्स्ट वीडियो में टेरिडोफाइट्स की। तब तक के लिए बाय बाय।